नंबर वन, कुलिंजन। लगभग आधा ग्राम कुलिंजन के चूर्ण को शहद के साथ रोजाना सुबह और शाम लेने से अपने आप पेशाब आने का रोग ठीक हो जाता है। नंबर टू, सुगन्धबाला। अगर पेशाब अपने आप आने का रोग स्नायुतंत्र से संबंधित हो तो आधा ग्राम से एक ग्राम सुगन्धबाला चूर्ण जरा सी अफीम के साथ लेने से लाभ होता है। नंबर थ्री, कुश या दाम, डामी। कुश या दाम की जड़ को तीन से छह ग्राम की मात्रा में पीसकर घोटकर सुबह शाम पीने से मूत्राशय, वो स्थान जहां पेशाब एकत्रित होता है, के सारे रोग ठीक हो जाते हैं। नंबर फोर, मुण्डी गोरखमुण्डी। मुण्डी गोरखमुण्डी के पंचांग, जड़, तना, फल, फूल, पत्ती का रस 10 से 20 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह शाम लेने से पूरे मूत्राशय, वो स्थान जहां पेशाब एकत्रित होता है, का शोधन हो जाता है और बार-बार पेशाब आने का रोग ठीक हो जाता है। इसके साथ गुरूच का काढ़ा देने से भी लाभदायक होता है। नंबर फाइव, सफेद सेमर। सफेद सेमर का गोंद, जिसे हत्तिमान का गोंद भी कहा जाता है, उसे तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम खाने से बार-बार पेशाब आने के रोग में पूरा लाभ होता है। नंबर सिक्स, कुचला। लगभग एक चौथाई कुचला को सुबह शाम लेने से बार-बार पेशाब आने का रोग दूर हो जाता है। नंबर सेवन, बबूल। बबूल की कच्ची फलियों को छाया में सुखा लें, फिर इसे घी में भूनकर चूर्ण बनाकर समान मात्रा में मिलाकर रख लें। फिर सुबह और शाम बिना चीनी और मिश्री मिलाकर इसे चार ग्राम की मात्रा में खाने से पेशाब अपने आप आने का रोग समाप्त हो जाता है।